Chapter 9 life of early man का ये सेकंड पार्ट है। इससे पहले हमने इसका फर्स्ट पार्ट कर लिया है। आपने वीडियो को कंप्लीट देखना है और कमेंट करके बताना है कि आपको वीडियो कैसा लगा। सभी पार्ट्स आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में और प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो यदि आप सभी चैप्टर्स देखना चाहते हो तो आप एक बार वीडियो की डिस्क्रिप्शन और प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक कर लेना। तो फर्स्ट पार्ट में हमने स्टोन एज के बारे में पढ़ा था और स्टोन एज के बारे में ये पढ़ा था हमने कि स्टोन एज को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया है, old stone age, middle stone age और न्यू स्टोन एज। तो हमने ओल्ड स्टोन एज और मिडिल स्टोन एज यानी कि पैलियोलिथिक एज और मेसोलिथिक एज के बारे में पढ़ लिया था। इस वीडियो में हम नियोलिथिक एज के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। तो Neolithic age, neo means new, new neo का मीन्स नया। During this period man prepared new stone tools which were harder and stronger. इस जो आदमी, इस एज में, इस पीरियड में आदमी ने ऐसे कुछ नए स्टोन के टूल्स बनाए जो हार्डर थे, सख्त थे और मजबूत थे। He became a skilled tool maker, वो अच्छा टूल मेकर बनाने वाला बन गया। या आप उसको अच्छे से औजार बनाने आ गए। He started polishing and grinding his tools and weapons. अब उसने अपने टूल्स को पॉलिशिंग करना और ग्राइंड करना शुरू कर दिया। जो भी उसके टूल्स थे या फिर उसके जो हथियार थे उनको पॉलिशिंग और ग्राइंडिंग करना शुरू कर दिया। Do you know में देख लेते हैं पहले कि क्या है। The life of Neolithic people was not a constant struggle for survival because they were good hunters. जो नियोलिथिक की जो एज के जो पीपल थे उनकी लाइफ में इतना स्ट्रगल नहीं था क्योंकि उनको जीने के लिए अब क्या उन्होंने सीख लिया था, क्योंकि वो बहुत ही अच्छे हंटर्स थे, बहुत ही अच्छे शिकारी थे। They learn to organise hunting and store food for a for the long winter. अब उन्होंने क्या सीख लिया था, जो हंटिंग वो सही तरीके से शिकार को ऑर्गेनाइज कर लेते थे, मिलजुल कर शिकार करते थे और जो फूड है उसको लंबे समय के लिए, सर्दियों के लिए वो इकट्ठा कर लेते थे। His weapon included stone axe, knives, spears, harpoons, wooden bows and stone tipped arrows. जो उसके जो हथियार थे उन हथियारों में क्या क्या था भाई? स्टोन एक्स जो पत्थर की कुल्हाड़ी, चाकू, स्पीयर्स यानी कि भाले, हारपून्स यानी कि जो मछली पकड़ने के लिए बर्छी होती है, बर्छी मारकर मछली को पकड़ा जाता है उसको हारपून्स कहते हैं। वुडन बॉज लकड़ी के जो धनुष वगैरह और स्टोन टिप्ड एरोज जो उसने तीर बना लिए थे जिसमें स्टोन टिप्ड आगे उसके क्या लगा होता, तीखे पत्थर लगे हुए थे। The remains of such tools have been found in different part of the world. और इनके जो रिमेन्स हैं, इन टूल्स के जो बचे खुचे हिस्से हैं वो अलग-अलग पूरी दुनिया में पाए गए हैं। The places related to Neolithic age in India are Burzahom, Mehrgarh, Chirand, Daojali, Hading, Halur and Koldihwa. और हमारे इंडिया में ये ये ऐसी जगहें हैं जहाँ पे ये जो टूल्स खुदाई के दौरान पाए गए हैं। The Neolithic man started growing grains like rice, wheat etcetera. जो नियोलिथिक एज का जो आदमी था उसने अब अनाज लगाना शुरू कर दिया था, जैसे कि राइस और वीट, चावल और गेहूँ लगाना शुरू कर दिया था। He regarded earth as his mother and worshipped it. और वो अपनी जो अर्थ को, यानी कि जो पृथ्वी है, उसको अपनी माता मानता था और उसकी पूजा करता था। The Neolithic man believed in life after death. और जो नियोलिथिक मैन था वो मृ-, अ, मतलब मृत्यु के बाद भी जीवन को मानता था, कि यानी कि मृत्यु के बाद भी जीवन होता है उसको मानता था। The dead were buried along with the object like beads, pots, tool etcetera that they used in their life. ठीक है, अब जो अगर कोई व्यक्ति मर जाता था तो उसको जब दबाया जाता था तो दबाने के साथ साथ उसके साथ कुछ चीज़ें रखी जाती थी, जैसे कि बीड्स, मनके वगैरह, पॉट्स, बर्तन या फिर औजार, वो चीज़ रखी जाती थी जिसका उसने, उस आदमी ने अपनी लाइफ में यूज़ किया था। It was believe that they might need them in another life. और ये विश्वास किया जाता था कि भाई इन सभी चीज़ों का उसको अपने अगले जीवन में उनकी ज़रूरत पड़ेगी इन सभी चीज़ों की, इसलिए जब वो मर जाता था तो उसके साथ कुछ चीज़ों को भी दबाया जाता था उसके साथ। The cultivation of crops and domestic, domestication of animals were the important achievement of man of Neolithic age. Cultivation of crops, फसलों को लगाना और पशुओं को पालना उस एज की, नियोलिथिक एज की कुछ आदमी की इम्पोर्टेंट अचीवमेंट थी। As he did not have to move constantly in search of food, he started leading a settled life. अब उसको फूड के लिए, भोजन के लिए इधर उधर नहीं भटकना पड़ता था, जाना पड़ता था। अब वो उसकी लाइफ क्या हो गई थी भाई, सेटल हो गई थी, वो एक जगह पर अब रहने लगा था। The settled life gave birth to the institution of family. Settled life, life हो गई तो अब एक नई प्रथा शुरू हो गई, अब फैमिली की शुरुआत हो गई, यानी कि अब हर एक मतलब कहने का मतलब परिवार बसाकर वो रहने लगा। Due to the availability of time and opportunity man develop new skill. अब उसके पास क्या था भाई, टाइम भी था और मौका भी था, अपॉर्चुनिटी भी था, तो उसने कई नई चीज़ें डेवलप कर ली, कई नई चीज़ें उसने सीख ली। He invented the sickle for cutting crops and grass, axe for cutting trees and grinding stone to grind the grains. अब उसने किस किस चीज़ की खोज कर ली, उसने सिकल की खोज कर ली, दराती की खोज कर ली, फसलों और घास को काटने के लिए, कुल्हाड़ी बनाई उसने पेड़ काटने के लिए, और grinding stone to grind the grains, और उसने चक्की बना ली, ठीक है, पत्थर की चक्की बना ली जिससे वो अनाज को पीसता था। He also learn the art of knitting and weaving. उसने आ, मतलब नीटिंग और वीविंग की आर्ट भी सीख ली, यानी कि कपड़ा बुनना और एक तरह से बुनने की आर्ट और निटिंग की उसने आर्ट सीख ली। He started weaving cloth with wools and jute. उसने आ, कपड़े बुनना शुरू कर दिया वूल का यूज़ करके और जूट का यूज़ करके। He he carved little statues from ivory and bone. उसने कुछ स्टैचू बनाने भी, मूर्तियाँ, छोटी छोटी मूर्तियाँ बनानी शुरू कर दी from ivory and bones, bone से और आइवरी, आइवरी क्या होता है, हाथी दांत से। He settled his also settled life also initiated religious practices. अब वो जब उसकी लाइफ सेटल हो गई तो उसने कुछ धार्मिक चीज़ें करनी भी शुरू कर दी। The most remarkable invention of the Neolithic man was the invention of wheel. और सबसे महत्वपूर्ण जो उसने खोज की थी न्यूलिथिक मैन ने, वो क्या थी, पहिए की खोज थी। जब उसने पहिए की खोज कर ली तो क्या हुआ भाई, पहिए का यूज़ करना शुरू कर दिया। People use the wheel for making sledges and chariots. और उसने व्हील का यूज़ करके स्लेजेस बनाई, ठीक है, और रथ वगैरह बनाए, ठीक है, बैलगाड़ी रथ वगैरह बनाए। They also use the wheel for other activity like spinning and pottery. और उसने जो व्हील का यूज़ दूसरे कामों में भी किया, जैसे कि स्पिनिंग और पोटरी में बर्तन वगैरह बनाने में, जैसे कि कुम्हार, ठीक है, इस चक्के को घुमाकर क्या बनाता है, अभी मिट्टी के बर्तन बनाता है, तो उसने ये कला भी सीख ली। The man of Neolithic age was responsible for developing the first pottery. अब जो न्यूलिथिक एज का जो आदमी था उसने ही बर्तन बनाने की कला की शुरुआत की थी, मिट्टी के बर्तन बनाने की कला की। In the beginning the man the hand made pots were dried in the sun and used. और शुरुआत में जो हैंड मेड जो पॉट्स थे, जो मिट्टी के वो बर्तन बनाता था, उसको धूप में सुखाया जाता था और फिर इसका यूज़ किया जाता था। Later on he learn to bake the clay pots. बाद में उसने जो क्ले पॉट्स थे, जो बर्तन थे मिट्टी के, उनको पकाना, आग में पकाना शुरू कर दिया। Baking on fire gave lustre, strength and durability to the pots. जब उसने पकाना शुरू किया आग में, तो इससे बर्तनों में क्या एक तरह की चमक आई, मजबूती आई और वो बर्तन बहुत लंबे समय तक चलने लगे। They were decorated with Carvings of flowers, leaves etcetera. और उनको, उन पे अब वो डेकोरेशन भी करने लगा, जैसे कि, अ, फूल पत्तियाँ वगैरह वो उन पर छापने लगा, ठीक है। अ, it may have been during the baking of the clay pots in kilns that man discovered the metal is produced when some ore melts. अब जब वो कुछ बर्तन, अ, मिट्टी के बर्तन जब वो भट्टियों में क्या एक तरह से पका रहा था, तो उसे अचानक the man discovered the metal is produced when some ore melt, जब कुछ और को, जब कुछ और पिघले तो उसे पता लगा कि भाई ये क्या चीज़ है, ये मेटल है, तो उसने मेटल की खोज भी कर ली। और क्या होता है, और आप कह सकते हैं कच्चा माल होता है जिसमें मेटल होती है, जब उसको पिघलाया गया, अचानक से पिघली जब वो, तो उसको आदमी को मेटल्स के बारे में भी पता लगा। It is believed that copper was the first metal to be discovered by man. और ये विश्वास किया जाता है, माना जाता है कि भाई सबसे पहले आदमी ने कॉपर यानी कि तांबे की खोज की थी। Hence the stone age came to an end and the metal age began when man started using copper tools in addition to the stone tools and implements. अब क्या भाई, hence the stone age came to end, अब स्टोन एज मतलब अब ख़त्म होने को थी जब आदमी ने मेटल का यूज़ शुरू कर दिया और उसने मेट कॉपर के टूल्स बनाने शुरू कर दिए, ठीक है, स्टोन टूल्स के साथ साथ, और उनका इम्प्लीमेंट करना शुरू कर दिया, प्रयोग करना शुरू कर दिया, ठीक है। स्टोन पहले तो पत्थर के बनाता था, अब उसने मेटल के बनाने भी शुरू कर दिए। This period is known as chalcolithic period. इस पीरियड को चालकोलिथिक पीरियड कहा जाता है। चालको मीन्स कॉपर, चालको का मतलब क्या होता है, कॉपर, यानी कि जब उसने कॉपर का यूज़ करना शुरू कर दिया, मेटल का यूज़ करना शुरू कर दिया, तो उसको चालकोलिथिक पीरियड कहेंगे। You will be surprise to know that up to this period the events and the stone tools were similar in all part of the world. और आपको इस बात से ये सब, अ, सरप्राइज होगा कि इस इस पीरियड की जो हम बात कर रहे हैं, the events and stone tools were similar in all part of the world, पूरी दुनिया में इस समय में पूरी दुनिया में स्टोन का ही यूज़ किया जाता था, स्टोन से ही जो भी बनाए जाते थे औजार वगैरह, आदमी पूरी दुनिया में स्टोन से ही बनाता था उस time. But the use of metal revolutionized the process of evaluation of human society. मगर जब उसने मेटल का यूज़ करना शुरू कर दिया तो उसकी जो, अ, सोसाइटी थी, ह्यूमन सोसाइटी थी, उसने बड़ी तेज़ी से, बहुत तेज़ी से क्या की भाई, एक उसमें एक क्रांतिकारी उसमें परिवर्तन आया, बहुत तेज़ी से उसका विकास होने लगा। Differences in the speed and the level of development were noticed in different part of the world. अब differences in the speed और स्टोन एज तो लगभग एक जैसी थी पूरी दुनिया में, मगर जब मेटल का यूज़ हुआ तो अलग अलग स्पीड से अलग अलग डेवलपमेंट हुई पूरी दुनिया में नोटिस की गई। अलग अलग पार्ट में अलग अलग स्पीड से डेवलपमेंट हुई, कहीं पे ज़्यादा कहीं पे कम। Thus Neolithic period was a step toward the development of civilization. इसलिए जो न्यूलिथिक न्यूलिथिक जो पीरियड है उसको एक स्टेप माना जाता है सिविलाइजेशन की तरफ बढ़ने का एक स्टेप माना जाता है। उसके बाद आदमी क्या होने लगा था भाई, न्यूलिथिक पीरियड के बाद आदमी सिविलाइज्ड होने लगा था। तो ये चैप्टर हो गया फिनिश। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।